एक लड़की अपनी साइकलोजिस्ट के पैर में पढ़ती है जब दोने एक दुसरे के साथ रहने लग जाते हैं तब उसे साइकलोजिस्ट के बारे में अजीव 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 चीज़े पता चलती है हलो फ्रेंड्स, आज के हमारे मूवी जैसे इस मूवी का मैं आपको एक्स्पिनेशन करूँगा तो बहुत चीज़े आपको अजीव लग सकती है पर लास्ट में जो ट्विस्ट आता है और जो भी चीज़े आपको पता चलती है उससे आपका पूरा इस एक्स्पिनेशन का परस्पेक्ट्टू जो जाएगा तो इसे अम तक जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो अचा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे कमिन भी कर दीजे जिसे चानल को सपोर्ट मिलता है बीना किसी दरीके के एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन करेक्टर जिसका नामे APP लोई एक डौक्टर के पास आई हुई थे उसके पक पीशने और किस वाज़े से ये डौक्टर को भी समज में ने आता उसने स्टमक पेंस के बारे में बहुत सारे डॉक्टर्स को बताया हुआ है ये डॉक्टर अब उसे कहती है कि तुम्हारा साइकलोजिकल प्रॉलम होगा तो मैं किसी साइकेटरिस के पास जाना चाहिए उसके बात लुई as per doctor's suggestion लुईस के पास जाने वाली है वो लुईस के पास गए और लुईस कुछ भी बात नहीं कर रहा था तो कलोई खुद अपनी बात स्टार्ट करती है अपने स्टमक पेंस के बारे में वो सब कुछ उससे बताती है वो 25 यह की है अपनी cat के साथ रहती है आज कल वो jobless है पर as a model उसने बहुत सारे पैसे कमाय हुए थे तो उससे जादा worry करने की ज़रूरत नहीं है उसके कुछ love affairs थे और अब जादा कुछ serious उसके life में नहीं है यह सब उसकी बात हुई और first session उसका खतम हुआ next session में कल वो अपने dream के बारे में बता रही थी उसमें वो गहती है कि मेरे dream में तुम मुझे दिखे थे उसमें वो pregnant थी और उसका stomach बहुत ही hurt कर रहा था उसने imagine क्या था कि वो Lewis के साथ intimate हो रही है अगले session में बात करती है कि जब मैं छोटी थी तो मैं खुद कितनी beautiful हूँ यह दिखाना मुझे अच्छा लगता था तो अपनी beauty सब को दिखाना चाहती थी पर उसे कोई touch करें यह उसे कभी भी अच्छा नहीं लगा वो wish करती है कि उसके कोई sister होती है जो इस world से उसे protect करती है अगले सेशन में कहती है कि उसकी mother ने कभी भी उससे प्यार नहीं किया Chloe एक mistake थी Chloe के father का नाम भी उसकी mother को पता नहीं है Chloe हमेशा अपने grandfather और grandmother के साथ ही रही थी इन दोनों ने मिलकर अब figure out कर लिया है Chloe को नहीं लगता कि उसकी mother उससे प्यार करती है इसी वज़े से उसे stomach pains आते है अब थोड़ी दिन गुजर जाते है और Chloe को एक art gallery में job मिल जाता है इस job में हो खुश है और उसके stomach pains भी अब गायब हो चुके है और Louise को thank you कहती है next time जब यह मिलते है तो Louise उससे कहता है कि अब मैं तुम्हारा treatment नहीं कर सकता Louise को Chloe के प्रदी कुछ feelings आना start हो गया है इस feelings की वज़े से उसकी treatment उसे करना यह सही नहीं लगता Louise उसे हैता है इसी और को मैं तुम्हे refer करूंगा Chloe उसके फिर पास आए और इन दोनों ने एक दुजरे को kiss कर लिया इसके बाद और भी time गुजर जुका है Chloe अब अपनी नए घर में shift हो रही है और वो भी Louise के साथ अब यह दोनों एक leave-in relationship में है घर में जब वो shift कर रही थी तब उसके एक neighbor उसे मिलती है इसका नाम है Rose है Chloe के पास एक cat थी जो रोजे को पसनाती है Rose कहती है मेरे पास भी एक cat हुआ करती थी उसकी cat की date के बाद उसने कभी भी दूसरी cat अडोब नहीं किये घर में सब सामाज shift करते हुए Chloe ने Louise के bag में कुछ देखा उसके passport पर अलग सा नाम लिखा हुआ था इसके बारे में dinner पर वो Louise से पूछती है Louise कहता है कि मेरा नाम ज़रा weird था यह जो अब मेरा नाम है यह लेने में ज़रा अच्छा लगता है इसलिए मैंने रखा हुआ है रात में जब यह intimate होते हैं तो Chloe Louise से कहती है हमेशा मुझे सब कुछ सच बताना कोई भी चीज मुझे से छुपाना मत एक दिन Chloe जब अपने काम से वापस आ रहे थी तो एक जगा पर उसने Louise को एक लड़की के साथ देखा रात में इसी के बारे में उसने Louise से बात की Louise कहता है कि मैं तो टाउन के दूसरी तरफ था उसको हॉस्पिटल बहुत ही दूर है तो उसका वहाँ होना impossible है Chloe को लगता है कि Louise उस पर चीट कर रहा है Louise से समझाता है कल रात अच्छे से तुम्हें नीन ने आई थी शायद इसलिए तुम्हें वैसा लगा होगा वो में नहीं था Chloe ने जीज जगा पर Louise को देखा था नेइस डे Chloe वहाँ जाती है और वहाँ की नेम प्लेट का फोटो निकाल कर लाती है उस बिल्डिंग की यहाँ एक साइकलोजिस्ट काम करता है वो इसका नाम है पॉल पॉल को ओकॉल लगाती है और उसकी एक अपॉंटमेंट ले लेती है अगले दिन जब वो पॉल से मिलनी के लिए तो लुईस की तरह ही दिखता है इसके बारे में वो पॉल से बात करती है तो पॉल कहता है कि लुईस मेरा ट्वीन ब्रदर है पॉल उससे पुछता है तो यह मेरे बारे में कैसे पता चला Chloe कहती है मेरी sister ने मुझे बता है वो पुछता है कि तुम यहाँ आई क्यों हो Chloe कहती है कि मेरे boyfriend से मैं बहुत प्यार करती हो पर फिर भी जब मैं उसके साथ होती हो तो मुझे कुछ empty सा मैसूस होता है Paul बहुत smart है और समझ जाता है कि यह सब जोट बोल रही है उसे कहता है कि जब तुम मुझे सच बोलोगी तब हम इस therapy को continue कर सकते हैं वे तुमें क्यों कर सकता हो उसे मालूम है कि Chloe की कोई भी sister नहीं है उसे लगता है कि उसकी कोई sister हो पर वो अकेली थी Chloe पर चीट गई और वहाँ से चली गई Chloe ज़रा frustrated थी कि लुईस ने अपने brother के वारे में उसे क्यों नहीं बताया वो उसे पूछती है तुम तुमारी family से मुझे क्यों नहीं मिलवा दे लुईस कहता है कि मेरे parents United States में है जब वो घर आएंगे तब मैं तुम्हें मिलवा दूँगा Chloe का फिर से pet दुखने लग गया था लुईस ने नोटिस किया उसे कहता है कि तुम फिर से psychologist को दिखाना चाहिए एक दिन Chloe लुईस से बुछती है क्या तुम कभी wish नहीं करते है तुमारा कोई brother हो लुईस कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं मेरा childhood बहुत ही happy था ये जो भी सब dialogue से इस पर आप ज़रा ध्यान दीजिएगा वोई के last में कि आपको ज़रा insight दे सकते हैं इसके बात next scene में हम देखते है Chloe ने लुईस को सज़ बताने में मजबूर किया है कि उसने अपना नाम क्यों बदला था इस बार भी लुईस जूटी बोलता है इस बार लुईस कहता है कि मेरी फादर की एक company थी उसने बहुत बड़ा fraud हो गया था फादर की कोई भी गलती नहीं थी पर फिर भी उन्हें सजा भुगतनी पड़ी इसलिए वो एक नई country में है लुईस अगर अपने parents का ही नाम रखता तो उससे problem आथा इसलिए अपना नाम उसने change कर लिया इसके बाद next year में हम देखते है कि Chloe रोज को अपनी cat डे कर जाती है उससे कहे कर जाती है कि please इसे थोड़े दिनों के लिए रख लो लुईस को cat पसंद नहीं है इसकी neighbor का मानना है कि जिस आदमी को animals पसंद नहीं वो heartless है next year में हम देखते है कि Chloe फिर से Paul के पास आई हुई है उससे कहती है मुझे तुम्हारी help चाहिए मेरे problems को दूर करने के लिए Paul उससे कहता है कि तुम अभी भी जूटी बोल रही हो तुम्हारे यहाँ आने का कुछ अलग reason है वो session यहीं खतम कर देता है Chloe जब वहाँ से जा रही थी तो उसने उसे kiss कर लिया रात में वो लुईस से जूट कहती है उसने actual में लुईस को बताया है कि उसकी psychologist एक woman है लुईस उस psychologist को पहचानता है रात में जब लुईस और Chloe intimate हो रहे थे तो वो Paul को भी वहाँ imagine करती है लुई imagine करती है कि यह दोनों एक साथ उसके साथ intimate हो रहे थे और उसके भी दो parts बन चुके थे इसका meaning movie के last में आपको पता चलेगा अब next time जब Chloe Paul से मिलने के लिए तो directly उसे वो bed तक लेकर आया Chloe से कहती है यह सब करने के लिए मैं नहीं आई हूँ उसे truth find करना है अमने problems के बारे में जानना है Paul को पता है कि यह सब जूट है उससे attracted है तो directly उसके साथ वो intimate हो जाता है इसके बाद यह regularly intimate होते रहते है एक दिन जब यह intimate हुए तो Chloe को बहुत ही अच्छा लगा था Chloe कहती है कि मुझे इतना pleased कभी भी महसूस नहीं हुआ था Paul कहता है तो तुमने imagine तो कभी ना कभी किया ही होगा इसमें क्या फरक है यहाँ पर हम देख सकते है कि Paul के बास एक cat है इनकी इस पर discussion होती है और Paul कहता है कि actual में एक male cat है एक अजीब सी species है इस species में कभी भी male cat नहीं होते male cat होने का chance सिर्फ 1% होता है actual में जब एक cat whom में होते है तो वहाँ पर उसकी sister और वो यह दोनों twins होते है बाद में cat whom में ही अपनी sister को absorb कर लेता है वो कहता है कि ऐसा हमारे humans के साथ भी होता है कभी-कभी हम humans भी whom में ही हमारे sister को absorb कर लेता है बड़ा होने के बाद कई लोग को पता जलता है कि उनमें दो टाइप के reproductive systems है पॉल से मिलने के बाद जब Chloe घर पर आये तो वो उसकी neighbor ने उसकी cat को lose कर दिया था यह neighbor उसे है थी है कि बैलकनी से बाहर चली गए Chloe एक room से होकर इस balcony को देखने के ले जाती है जिस room में हो है इसी room में एक taxi डर्मी की हुई cat उसे दिखती है यह cat उसकी cat की तरह ही है यह देखकर वो डर जाती है neighbor उसे है कि मेरी बेटी की cat थी कि मेरी बेटी की मानसीख हालत अब सही नहीं है वो 20 साल की थी तभी सही मेंडर हॉस्पिटल में है रात में एक party थी जहाब और Luis Chloe को लेकर आता है Chloe एक कलीक से पुछती है कि लुईस के ब्रदर के बारे में तुम्ही कुछ पता है वो कहते है एक बार हमारे पास ऐसा case था दोनों twins में कुछ connection था एक को जो मैसूस होता था वो यह दूसरे को भी पता चलता था यही इस party में Luis Chloe के पास आता है एक lady की तरफ point करता है और कहता है क्या तुम उसे पहचानती नहीं Chloe कहते है कि कुछ याद नहीं आ रहा Luis कहता है कि वो तुम्हारी psychologist है Chloe यहाँ पर बहाना बनाती है वो कहती है कि मैंने बहुत ज़्यादा drink कर ली है इसलिए मैं उसे पहचान नहीं पाई जब वो घर पर जा रहे थे तो ज़्यादा पिनिंग की वज़े से Chloe को उल्टी आ गए वो गाड़ी से नीचे उत्रिये पर उसे आगे पॉल दीख रहा था वहाँ से वो डर कर भागी और एक जगा पर टकरा कर नीचे गिर गे Luis फिर उसे घर लेकर आता है इसके बाद नेकसे में हम देखते हैं कि Chloe जब पॉल के साथ इंटिमेट हो रही थे तो पॉल उसे पूछता है तुम्हारा बॉइफ्रेंड और में हम दोनों में से ज़्यादा एट्रेक्ट टू कौन है Chloe कहती है कि मैं डिसाइड नहीं कर पाती जब मैं तुम्हारे साथ होती हो तो उसके बारे में सोचती हो और जब उसके साथ तो तुम्हारे बारे में पॉल कहता है कि क्या वो भी मेरी तरह तुमसे इंटिमेट होता है या वर Chloe को पता चल जाता है पॉल को लूइस के बारे में पता है वो कहता है कि मेरी तरह मेरा ब्रदर कभी भी तुम्हें क्यूर नहीं कर पाएगा, वो अब Chloe को सिर्फ अपने लिए चाहता है, वो कहता है कि Lewis हमेशा बहुत इखटिया ब्रदर था, वो चाहता था कि मैं कभी भी उसकी लाइफ में ना हूँ, उसने अवे अच्यू कर लिया है राप में Chloe Lewis से बात करती है और कहती है कि मैं अब साइकोलाजिस्ट के पास नहीं जाने वाली, Lewis कहता है कि तुम्हारा स्टमक पेन अभी भी कंटिनू है, तुम्हें हेल्प की जरूरत है, तुम्हें अपने सेशन कंटिनू करने चाहिए, Chloe कहती है कि हमेशा में उसके बारे म मुझे लगता है कि मुझे सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचना चाहिए, Lewis कहता है, साइकोलाजिस्ट के बारे में सोचना ये भी अच्छा साइन है, अपनी थेरेपी तुम कंटिनू करो, तो मैं बहुत बेनीफिट मिलेगा, एक दिन Chloe और Paul बात कर रहे थे, Paul Chloe को कहता है कि म लुइस से बड़ा हूँ, हमेशा मैं उससे ताकदवर था, मेरी चांसेस और सर्वाइवल ये हमेशा उससे अच्छे थे, वो वीक है, कुछ कल्चरस में जब ट्रीन स्पॉन होते हैं, में सो जो वीक होता है, उसे वो लोग मार डालते हैं, इसके बाद हम देखते हैं कि होते हैं, तो क्लोए बेड में dominant थी, उसने चेक किया, तो अब वो pregnant है, नेक्स टाइम जब वो पॉल से मिलनी के लिए तो इसके बारे में उसने उससे बता दिया, पॉल कहता है, तो वो वरी करने की कोई भी ज़रूत नहीं है, मैं और मेरे ब्रेदर में सेम जीन से, तो कोई भी फरक नहीं पड़ेगा, क्लोए पॉल से कहती है, तुम दोनों में क्या हुआ था, उसे अब पूरा truth जानना है, पॉल कहता है, तुम रूइस से ही पूछ लो, वो मुझे hate करता है, इस बात पे इन दोनों में बहुत बड़ा जगडा हो गया, क्लोए फिर डॉक्टर के ब क्लोए मानने नहीं वाली, एक दिन क्लोए अपने जॉब पर थी, तो वहाँ पर लूइस आया, उसे कहता है, कि चलो में तुम्हें लंच के लिए लेकर जाता हो, क्लोए जिस म्यूजियम में काम करती है, उसका थीम flesh and blood है, अलग-अलग अजीव सी चीज है, यहा हम देख सक लंच पर लूइस ने क्लोए को उसकी cat का एक निकलेज दिया, यह जब किस करते है, तो क्लोए को पता जलता है, कि लूइस नहीं, तो Paul है, Paul कहता है, कि मुझे किसी भी हालत में तुम्हें देखना था, वह गयता है, हम दोनों की relationship, हम एक secret truck सकते हैं, गुसे में वो वहाँ से जा रही थी, तो Paul कहता है, कि लूइस से तुम Sandra के बारे में पूछो, रात में आकर क्लोए ने लूइस से बात किया, उसे कहती है, मेरे एक friend से मिली थी, जिसका नाम था Sandra, पर लूइस इस पर कुछ भी respond नहीं करता, इसके बाद वो लूइस के सब सामान में देखनी लग जा क्लोए ने Sandra को देखा, पर वो totally unresponsive है, अब हुआ क्या था, इसके बारे में वो Sandra की मदर से बुछती है, Sandra की मदर कहती है, कि Lewis और Sandra रिलेशनशिप में थे, Paul बहुत ही घटी आदमी है, और वो भी Sandra को चाहता था, एक दिन उसने pretend किया, कि वो Lewis है, और उसने उसका रेप किया, इस incident के बाद, Paul ने Sandra को छोड़ दिया था, Sandra डिस्टब हो गए, और उसने खुद कुशी करने की कोशिश किया, इसी बज़े से अब ये उसका हाल है, रात में क्लोए अकेली थी, और उसे लग रहा था, कि नीचे Paul है, वो फिर अपने नेवर के पास आकर सूग गई, इसके ब confrontation था, कि क्लोए अपने सबने में देख रहे थी, जगने के बाद, वो डायरेकली पॉल के पास आई, पॉल को confront करती है, पॉल कहता है, सैंडरा एक घटिया लड़की थी, उसने सैंडरा के साथ जोबे किया, ये उसे गलत नहीं लगता, वो क्लोए से कहता है, कि जब मैं अब तुम्हें देख रहा हूँ, तो तुम्हें भी मुझे सैंडरा ही दिखती है, क्लोए बहुत ही गुस्सा थी, और वो पॉल से थोड़ी से डरती भी है, तो अपने साथ उसने गन लाई थी, एक गन उसने पॉल पर लगए, पर पॉल उससे पूछता है, या तो मैं हंडेट से मालूम है, कि मैं लुइस हूँ या पॉल, अंदर से लुइस भी पहार आ गया, क्लोए डिसाइड नहीं कर पाई कि कौन सा कौन है, उसने इन में से एक पर गन चलाई, अचानक से उसका पेट दुखने लग गया, उससे ब्लीडिंग होने लग गया, उससे फिर होस्पिट सिस्टर भी थी, उसने अपनी ट्वीन सिस्टर को एबजाव कर लिया, क्लोए के पेट में एक सिस्ट थी, यह सिस्ट उसकी सिस्टर को उसने एबजाव किया था, इसी वज़े से थी, इस सिस्ट के हम इमेज देखते हैं, तो क्लोए की मुजियम के आर्ट से है मैच करती है, Chloe अब जरा ठीक है और Lewis और इसकी मदर उसे मिलनी के लिए जाते है Chloe को बहुत ही गिल्टी लगता है तो उसने अपनी sister को मार डाला लुइस कहता है यह ऐसा नहीं होता इसमें उसके कोई भी गलती नहीं है जब रात में Chloe और Lewis इंटिमेट होते हैं तो अपनी sister जिसका नाम उसकी मदर सैंडर रखने वाली थी इसे को मीरर में देखती है यह यह movie end हो जाती है अब movie में हमें जो दिखाया क्या है लुइस और Paul यह सब उसकी imagination थी एक्च्वल में Lewis रियल था और उसका प्रदर Paul जो एक dominant character है उसे जो जाईए वो chain लेता है यह सब Chloe की imagination थी उसे हमेशा से guilty लग रहा था यह उसने अपनी sister को मार डाला इसलिए वो सब imagine कर रही थी वो Sandra को मिलने के लिए गए उसे लगा कि Paul ने उसके साथ बहुत ही गलत किया है Paul यह Chloe का ही एक reflection था वो अपने आपको Paul की तरह एक घट्या इंसान समझती थे इसी वाइचे से Sandra और Chloe की मदर एक ही है और फिर से में clear करता हूँ कि Sandra Chloe की sister थी जो womb में ही मर चुगी थी Chloe पॉल को imagine कर रही थी पॉल ने Sandra के साथ कुछ गलत किया यह भी सब कुछ उसका imagination था इस मूवी के लास्ट में हमें दिखाया गया है Chloe Sandra को देख रही है Chloe को अभी भी लगता है कि Sandra उसके साथ ही है इसी तरीके से movie end होती है और आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बैन इंटोविशन आइकोन दबने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एगने movie के अपने आउका खैल रखिया